आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही आसान और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जो झटपट बन तो जाती है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है और साथ में ये हेल्दी भी बहुत है। बच्चे आजकल के मकई का आटा नहीं खाते हैं और रोटी वगैरह पसंद नहीं करते हैं, पर सर्दियों में ये आटा ज़रूर खाना चाहिए, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो अगर आपके बच्चे भी मकई के आटे की रोटी नहीं खाते तो आप उन बच्चों को इस तरह से नाश्ता बनाकर दे सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो आपके बच्चे इस नाश्ते को मना नहीं कर पाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं अब अपनी नई रेसिपी मकई के आटे का नाश्ता। यहाँ मैंने परात में एक कप मक्के का आटा लिया है, जिसको हमने अच्छे से छान लिया है। तो अब हम इस आटे में आलू डालेंगे जो उबले हुए हैं और ठंडे भी हैं। तो आप जितना आटा लेते हैं उसी हिसाब से आलू को ले सकते हैं। मैंने एक कटोरी मक्के का आटा लिया है तो आप उसी हिसाब से एक कटोरी आलू को कद्दूकस करके ले सकते हैं। मैंने यहाँ चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिनको मैं सीधा आटे में ही कद्दूकस कर लूँगी। तो आप चाहे तो इसको हाथों से मैश भी कर सकते हैं, पर इसमें कोई गुठली ना रहे जिससे कि हमारा नाश्ता ख़राब हो जाएगा। अगर गुठली कोई भी रह रह जाती है तो तो आप इस तरह से कद्दूकस करके अपने आलू को ले सकते हैं। यहाँ मैंने सभी आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काटा है। आप चाहे तो इसमें और भी सब्जियाँ घेर सकते हैं, जैसे का गाजर को कद्दूकस करके डाल सकते हैं, मटर को उबाल कर डाल सकते हैं या गोभी को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। सब्ज़ी आप अपने हिसाब से कोई भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डाल रहे हैं तो सबसे पहले हम एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स ना हो तो आप लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ में डाल रहे हैं हम स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें डाल रहे हैं आधा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर और साथ में डालेंगे यहाँ पे आधा चम्मच ही अमचूर पाउडर। आप चाहे तो अमचूर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। इससे हमारा नाश्ता और भी टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगा। अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, पर मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसमें हरी मिर्ची नहीं डाल रही। अब हमने हरा धनिया डाल दिया तो हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। पहले हम बिना पानी के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि कई बार होता है कि आलू में पानी होता है तो वो उससे हमारा नाश्ता अच्छे से बन जाएगा। और कभी कभी आलू सूखे होते हैं तो उसमें पानी की डालने की ज़रूरत होती है। तो हम इसी तरह से मसलते हुए अपने आलू को आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। ये हमारा आटा थोड़ा सूखा सूखा है, अच्छे से बन नहीं रहा था तो हमने यहाँ पे आधा कप के करीब पानी डाला है। और थोड़ा थोड़ा करके ही हमने पानी को डाला है। एकदम से पानी आप नहीं डालना क्योंकि फिर हमारा आटा ढीला हो जाएगा और हमारा जो नाश्ता है अच्छे से बन नहीं पाएगा। तो यहाँ मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अपने आटे को अच्छे से लगा लिया है। अच्छे से मसलते हुए हम अपने आटे को तैयार कर लेंगे। ये नाश्ता टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। अपने बच्चों को जब भी ये कुछ हेल्दी खिलाना हो तो इस तरह से मक्के का आटे का आप नाश्ता बनाकर खिला सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा आटा भी लग गया है। अब हम अपने हाथों में तेल या घी लगा लेंगे और छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। जितनी बड़ी पूरियों की लेते हैं उतनी बड़ी हम लोइयाँ तोड़कर तैयार कर लेंगे। और इसी तरह अच्छे से मसलते हुए पहले हम इसको गोल बनाएँगे। इस नाश्ते का शेप आप अपने हिसाब से, अपनी चॉइस के हिसाब से बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको गोल बना सकते हैं या कोई और आकार भी दे सकते हैं। मैं यहाँ आज इस तरह से बना बना कर तैयार कर रही हूँ। ये ज़्यादा ना मोटा हो और ना ही ज़्यादा पतला। तो इसी तरह से नाश्ता बना बना कर हम एक प्लेट में रखते जाएँगे। मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। और थोड़ा सा आटा लेंगे और उसको दबाते हुए हम उसको पहले एक लोई बनाएँगे और फिर उसको चपटा कर कर अपने नाश्ते की शेप देंगे। ये देखिए, इसी तरह से दबा दबा के अगर थोड़ा सा फट रहा हो तो उसको इस तरह से उंगलियों की सहायता सहायता से दबा दे तो ये हमारा नाश्ता फिर फटेगा नहीं। ये देखिए, हमने दो बना के रख लिए, इसी तरह से बाकी के बनाकर हम आपको दिखाते हैं। या मैंने कुछ नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है और बाकी हम बाद में बनाएँगे। जब तक ये फ्राई होंगे हम बाकी के बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलते पहले इनको फ्राई कर लेते हैं। गैस पर हमने एक कढ़ाई ली है, अब कढ़ाई में तेल डाल दिया। तेल हमारा तेज़ गर्म हो गया। अब गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे। हम अपने नाश्ते को मीडियम टू लो गैस पर अपने नाश्ते को सेकेंगे। तब हम अपने नाश्ते को एक एक कर कर अपने तेल में डाल देते हैं। जितने अपनी आपकी कढ़ाई में आ जाए उतने हम नाश्ते को डाल देते हैं। अब हम इसे धीमी और मीडियम आंच पर सेक लेते हैं, जिससे कि ये अंदर से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। या थोड़ी देर होगी तो हम अपने नाश्ते को एक बार चेक कर लेते हैं नीचे से पका है कि नहीं। और ये नाश्ता अभी हमारा नीचे से कच्चा है तो वापस से हम इसको इसी तरह से छोड़ देते हैं।
अब हम फिर से अपने नाश्ते को चेक कर लेते हैं और इनको पलट लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा नाश्ता नीचे से सिक गया है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को पलट लेंगे और उसको नीचे से भी अच्छे से सिकने देंगे। ये हमारे नाश्ते में अच्छा कलर हो गया। अब नीचे से भी सिकने देते हैं। ये ज़्यादा समय नहीं लगेगा, फटाफट सिक जाएँगे। पर धीमी आंच पर या मीडियम आंच पर ही इनको सेक कर आप तैयार करें। हम फिर से एक बारी पलट देते हैं जिससे कि और भी अच्छा कलर आ जाए हमारे नाश्ते में। तो यहाँ मैंने फिर से अपने नाश्ते को पलट दिया है। ये देखिए, ये हमारा नाश्ता अच्छे से सिक गया है। मैं आपको दिखा देती हूँ दोनों तरफ़ से ये कितना अच्छे से सिका है। ये देखिए, कितना अच्छा कलर भी आ गया हमारे नाश्ते में। बस हमें इतना ही कलर चाहिए था, ये अंदर से भी अच्छे से सिक गया है। तब हम अपने नाश्ते को निकाल लेंगे। अब हम अपने नाश्ते को निकाल लेंगे। ये देखिए, ये ऑयली भी नहीं बनता, तेल भी हमारा बिल्कुल भी जला नहीं है और बिल्कुल ऑयल फ्री बन गया है और खाने में बहुत ही टेस्टी, ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी भी बने थे। तो इसी तरह से हम दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेते हैं। तो एक बारी में जितने आ जाएँगे उतने हम अपने नाश्ते को डाल देंगे अपनी कढ़ाई में और हम इनको भी लो टू मीडियम आंच पर सेकेंगे। ये बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी और बहुत ही टेस्टी बनता है और खाने में भी और बनाने में भी आसान। तो ये हमने सभी नाश्ते को डाल दिया है और इनको सीखते हुए थोड़ा टाइम हो गया तो हम अपने नाश्ते को पलट लेते हैं। ये देखिए ये कितना अच्छा कलर आ गया नीचे से। तो सभी नाश्ते को हम इसी तरह से पलट लेते हैं। आप चाहे तो बच्चों के टिफ़िन में भी इस नाश्ते को दे सकते हैं, या सुबह के ब्रेकफास्ट या शाम की चाय के साथ, जैसे चाहे आप इनको दे सकते हैं। या हमने सभी को पलट दिया, अब नीचे से भी सिकने देते हैं। ये देखिए, ये हमारा नाश्ता भी बनकर तैयार हो गया, दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक गया है, साथ में क्रिस्पी भी हो गया है। तो अब इस नाश्ते को भी हम निकाल लेंगे अपनी प्लेट में। ये देखिए, हमने जितना कढ़ाई में तेल डाला था उतना ही है, ज़्यादा तेल भी हमारे नाश्ते को बनने में नहीं लगा। तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ। इसी तरह से बाकी का भी नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। यह हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। एक कप मक्के के आटे से देखो कितना सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया। ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।